नमस्कार दोस्तों, मैं अविनाश Mavi Gayan चैनल से। आज हम सीखेंगे OMS Guru एक सॉफ्टवेयर है, उसके थ्रू Flipkart के स्मार्ट ऑर्डर कैसे प्रोसेस करते हैं। मैक्सिमम ऑर्डर मिनटों में, कई मिनट, दो या तीन मिनट लग सकता है आपको, कैसे प्रोसेस करते हैं स्मार्ट तरीके से। तो चलिए OMS Guru के पैनल पे चलते हैं और देखते हैं कि कैसे प्रोसेस करते हैं Flipkart के स्मार्ट ऑर्डर।
तो सबसे पहले आप Flipkart की साइट पे जाइए, वहाँ पे लॉगिन कर लीजिए, अपना ईमेल आईडी यहाँ पे डालेंगे और उसके बाद पासवर्ड डाल के लॉगिन पे क्लिक करते हैं। लॉगिन होते ही ऑर्डर्स टैब में जाना है। ऑर्डर्स टैब में जो एक्टिव ऑर्डर है वो नॉर्मल ऑर्डर होता है, हमें स्मार्ट ऑर्डर करना है। स्मार्ट ऑर्डर पे क्लिक करके पिक लिस्ट जनरेट करना है। जनरेट पिक लिस्ट रेगुलर पे क्लिक करना है। एक बार में मैक्सिमम फिफ्टी ऑर्डर्स आप निकाल सकते हैं या उससे कम, उससे ज़्यादा नहीं निकाल सकते। तो मैं फ़िलहाल इसको पचास ही रहने दे रहा हूँ और क्रिएट कर रहा हूँ। यहाँ पे देखेंगे आप, एक पीडीएफ फाइल जनरेट होता है, मतलब पी पिक लिस्ट डाउनलोड हो गया, जनरेट हो गया। उसके बाद OMS Guru पे लॉगिन करके पैक लॉग में जाएंगे। पैक लॉग में देखिए यहाँ पे पहले से मैंने नौ ऑर्डर का पिक लिस्ट जनरेट किया, तो मतलब कि यहाँ पे अभी शो नहीं हो रहा है। वापस से Flipkart पे गया, open link with new tab, home button पर राइट क्लिक करके open link with in new tab पे क्लिक करेंगे, तीन चार टैब नया खोल लेंगे। वापस से OMS Guru पे आके रिफ्रेश करता हूँ। देखिए यहाँ पे न्यू ऑर्डर शो करने लग गया। नौ ऑर्डर है जो कि शो हो रहा है। इस पे जाके व्यू ऑर्डर्स पे क्लिक करके नॉर्मली पैक ऑर्डर कर देना है। दो से तीन मिनट मैक्सिमम, एक दो मिनट तीन मिनट तक टाइम आपको लग सकता है। जो भी मैंने पहले से खोल रखा है Flipkart का टैब वो मैं हटा देता हूँ और एक बार रिफ़्रेश करके चेक कर लेते हैं कि ऑर्डर प्रोसेस हो रहा है नहीं हो रहा है। नौ ऑर्डर थे, अभी मैं रिफ़्रेश कर रहा हूँ। यहाँ पे रिफ़्रेश होने के बाद देखते हैं, देखिए छः ऑर्डर बचा। तो एक से दो मिनट आपको लगना है ऑर्डर प्रोसेस होने में। मैं एक बार फिर से रिफ़्रेश करके देख लेता हूँ। देखिए चार बचा, तो मतलब कि एक से दो मिनट का टाइम लगेगा। जितने भी न्यू ऑर्डर्स हैं वो हैंड ओवर में चले जाएंगे अपने आप। एक बार और चेक कर लेते हैं। हाँ देखिए यहाँ पे एक ही ऑर्डर बचा, मतलब कि OMS Guru के साइट पर अगर जाते हैं तो वहाँ पे हो गया होगा। ओएमएस पे यहाँ पे भी सक्सेसफुली दिखा दिया। पैक लॉग में जाएंगे, पैक लॉग में न्यू ऑर्डर शो कर रहा था, अभी यहाँ पे रेडी टू शिप, देखिए no order ready to ship show कर रहा है। इस ऑर्डर को खोल के एक बार यहाँ भी देख लेते हैं, Flipkart पे भी हैंड ओवर में चला गया होगा।
Flipkart में देखिए आठ ई कार्ट की और एक डिलीवरी, मतलब नौ ऑर्डर हैंड ओवर में चले गए हैं। आपको बस मैनिफेस्ट डाउनलोड करके यहाँ से निकाल लेना होगा। हम ओएमएस की साइट पे चलते हैं, नौ ऑर्डर से हैं, इसको अब डाउनलोड कर लेते हैं। भी ऑर्डर्स में सेलेक्ट कर लेते हैं सभी ऑर्डर्स को और डाउनलोड, और आपका इनवॉइस और शिपिंग लेबल ये सब चीज़ें डाउनलोड हो जाएंगी जिप फाइल में। यहाँ पे डाउनलोड क्लिक कर लेते हैं और ये फाइल डाउनलोड हो जाने के बाद बस हमें print दे देना होगा। मैं टी सी एस प्रिंटर जो है वो यूज करता हूँ, बारकोड जो भी होता है हमारा लेबल उसके लिए। थोड़ा सा टाइम लग रहा है, थोड़ा नेटवर्क स्लो है इस वजह से डाउनलोड नहीं हो रहा है। हाँ, अब ये डाउनलोड हो गया। देखिए जिप फाइल खुल गया। जिप फाइल को खोल के शिपिंग लेबल में इसमें से बस print दे दूंगा और इनवॉइस शिपिंग लेबल यहाँ से खोला, print दे दिया, बस हमारा काम हो गया। इसके बाद हम मैनिफेस्ट डाउनलोड कर लेंगे, उसके बाद पिकअप वाला आएगा, आपका ऑर्डर पिकअप कर लेगा। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आगे कुछ नए टॉपिक पे मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you for watching, bye bye.